हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मेरे YouTube channel study point eighty one में आपका स्वागत है। हम आज की इस वीडियो में कांग्रेस के सभी महत्वपूर्ण अधिवेशन को देखेंगे। अब हम लोग आज के अपने टॉपिक की ओर चलते हैं। कांग्रेस की स्थापना 28 दिसंबर अठारह में मुंबई में ए ओ ह्यूम के द्वारा किया गया। इसका पहला अधिवेशन अठारह में मुंबई में हुआ, जिसमें बहत्तर प्रतिनिधियों ने भाग लिया। यह अधिवेशन पहले पूना में होने वाला था, लेकिन वहां हैजा फैल जाने के कारण यह अधिवेशन मुंबई में हुआ। इस अधिवेशन की अध्यक्षता डब्ल्यू सी बनर्जी ने किया, जिन्हें कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष होने का गौरव प्राप्त है। कांग्रेस का दूसरा अधिवेशन अठारह सौ छियासी में कलकत्ता में हुआ, जिसके अध्यक्ष दादा भाई नौरोजी थे। इस समय भारत का वाइसराय लॉर्ड डफरिन था। इस अधिवेशन में सुरेंद्र नाथ बनर्जी पहली बार शामिल हुए थे। अठारह सौ छिहत्तर में इन्होंने इंडियन एसोसिएशन संगठन की स्थापना की थी, जिसका सम्मेलन भी अठारह सौ पचासी में कलकत्ता में चल रहा था। इसी वजह से वे कांग्रेस के पहले अधिवेशन में शामिल नहीं हो पाए। इसी अधिवेशन में सुरेंद्र नाथ बनर्जी द्वारा स्थापित संस्था इंडियन एसोसिएशन का कांग्रेस में विलय कर दिया गया। वाइसराय डफरिन कांग्रेस के सदस्यों को चाय पार्टी देता है, जिसमें सुरेंद्र नाथ बनर्जी शामिल नहीं हुए थे। कांग्रेस का तीसरा अधिवेशन अठारह सौ सतासी में मद्रास में हुआ, जिसकी अध्यक्षता बदरुद्दीन तैयबजी ने किया। इनको कांग्रेस का प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष होने का गौरव प्राप्त है। इस अधिवेशन में पहली बार क्षेत्रीय भाषा तमिल भाषा में भाषण दिया गया और जनता से कांग्रेस में शामिल होने की अपील की गई। और इसी अधिवेशन में जनता के सामने कांग्रेस के नेता ने पहली बार अंग्रेजी सरकार की कर्मचारियों की आलोचना करनी शुरू की। इसी अधिवेशन में पहली बार चंदा के माध्यम से पैसे इकट्ठा करना शुरू किया गया और कांग्रेसी बनो का नारा कांग्रेस के मंच से दिया गया। कांग्रेस का चौथा अधिवेशन अठारह सौ अट्ठासी में प्रयागराज में हुआ, जिसके अध्यक्ष जॉर्ज यूले थे, जो कांग्रेस के पहले अंग्रेज अध्यक्ष थे। इस अधिवेशन में जॉर्ज यूले ने कांग्रेस के मंच से संबोधित करते हुए कहा कि हम पहले भारतीय हैं, फिर हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई। इसी अधिवेशन में लाला लाजपत राय कांग्रेस में पहली बार शामिल होते हैं और लाला लाजपत राय कांग्रेस के मंच से पहली बार हिंदी में भाषण देते हैं। सर सैयद अहमद खां यह नहीं चाहते थे कि कांग्रेस का अधिवेशन इलाहाबाद में हो, क्योंकि इलाहाबाद मुस्लिम बाहुल्य क्षेत्र है। यदि यह अधिवेशन इलाहाबाद में हुआ तो मुस्लिम भाई कांग्रेस में शामिल हो जाएंगे, जिससे मेरा वजूद ही समाप्त हो जाएगा। डफरिन ने कांग्रेस की यह कहकर आलोचना की कि कांग्रेस अल्पसंख्यक लोगों का प्रतिनिधित्व कर रहा है।
कांग्रेस का पांचवा अधिवेशन अठारह सौ नवासी में मुंबई में हुआ, जिसके अध्यक्ष विलियम वेडरबर्न थे। बाल गंगाधर तिलक पहली बार कांग्रेस में शामिल हुए और इसी अधिवेशन में महिलाओं ने पहली बार भाग लिया। इसी अधिवेशन में कांग्रेस के मंच से 21 वर्षीय मताधिकार पारित किया गया और लंदन में एक ब्रिटिश कांग्रेस कमेटी का गठन किया गया, जिसका मुख्यालय इंडिया में था। अर्थात कांग्रेस ने लंदन में एक संस्था ब्रिटिश इंडिया कमेटी का गठन किया। कांग्रेस का छठा अधिवेशन 1890 में कलकत्ता में हुआ, जिसके अध्यक्ष फिरोज शाह मेहता जी थे। इस अधिवेशन में पहली बार कांग्रेस के मंच से ग्रेजुएट महिला कादम्बनी गांगुली ने भाषण दिया। कांग्रेस का सातवां अधिवेशन अठारह सौ इक्यानवे में नागपुर में हुआ, जिसके अध्यक्ष आनंद चार्लू थे। कांग्रेस का आठवां अधिवेशन अठारह सौ बानवे में इलाहाबाद में हुआ। यह अधिवेशन पहले लंदन में होना था, लेकिन कुछ कारणों से इस अधिवेशन को इलाहाबाद में करना पड़ा। इसके अध्यक्ष डब्ल्यू सी बनर्जी थे। इन्होंने कांग्रेस की प्रथम अधिवेशन की भी अध्यक्षता की थी। कांग्रेस का नौवां अधिवेशन अठारह सौ तिरानवे में लाहौर में संपन्न हुआ, जिसके अध्यक्ष दादा भाई नौरोजी थे। दादा भाई नौरोजी कांग्रेस के दूसरे अधिवेशन की भी अध्यक्षता की थी। इस अधिवेशन में कांग्रेस के मंच से आईसीएस की परीक्षा भारत में कराने की मांग की गई। कांग्रेस का दसवां अधिवेशन अठारह सौ चौरानवे में मद्रास में हुआ, जिसके अध्यक्ष अल्फ्रेड वेब थे, जो एक ब्रिटिश सांसद थे। कांग्रेस का बारहवां अधिवेशन कोलकाता में अठारह सौ छियानवे में संपन्न हुआ, जिसके अध्यक्ष रहीमतुल्ला सयानी थे। इसी अधिवेशन में कांग्रेस के मंच से बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा रचित गीत वंदे मातरम को पहली बार गाया गया, जिसे संवैधानिक दर्जा प्राप्त नहीं है। इसी अधिवेशन में कांग्रेस के मंच से दादा भाई नौरोजी के धन निष्कासन के सिद्धांत को स्वीकार किया गया। कांग्रेस का पंद्रहवां अधिवेशन 1901 में कलकत्ता में संपन्न हुआ, जिसके अध्यक्ष दिनशा ई बाचा थे। कांग्रेस के इसी अधिवेशन में गांधी जी पहली बार शामिल हुए। कांग्रेस का बीसवां अधिवेशन 1904 में मुंबई में हुआ, जिसके अध्यक्ष सर हेनरी कॉटन थे। मुहम्मद अली जिन्ना कांग्रेस में पहली बार शामिल होते हैं। कांग्रेस का इक्कीसवां अधिवेशन 1905 में बनारस में संपन्न हुआ, जिसके अध्यक्ष गोपाल कृष्ण गोखले थे। इसी अधिवेशन में बंगाल विभाजन के विरोध में कांग्रेस के मंच से स्वदेशी और बहिष्कार को स्वीकार किया गया। गोपाल कृष्ण गोखले ने अपने भाषण में कहा, मेरा जो लक्ष्य है वो राष्ट्रवाद को बढ़ावा देने वाला होना चाहिए।
कांग्रेस का बाईसवां अधिवेशन 1906 में कलकत्ता में संपन्न हुआ, जिसके अध्यक्ष दादा भाई नौरोजी थे। दादा भाई नौरोजी का अध्यक्षीय भाषण गोपाल कृष्ण गोखले ने पढ़ा था। इसी अधिवेशन में स्वराज और राष्ट्रीय शिक्षा को कांग्रेस के मंच से स्वीकार किया गया, जबकि स्वदेशी और बहिष्कार को 1905 में ही स्वीकार कर लिया गया था। फिर भी 1906 में इसे पुनः स्वीकार किया गया। इस प्रकार 1906 में कांग्रेस ने स्वदेशी, बहिष्कार, स्वराज और राष्ट्रीय शिक्षा को स्वीकार किया। कांग्रेस का तेईसवां अधिवेशन 1907 में सूरत में संपन्न हुआ, जिसके अध्यक्ष रास बिहारी घोष थे। इस अधिवेशन में कांग्रेस गरम दल और नरम दल में बट जाता है, जिसे सूरत विभाजन के नाम से भी जानते हैं। दोनों दलों में मतभेद इतना बढ़ गया कि मारापीटी होने लगी। इसी कारण इस अधिवेशन को असफल घोषित कर दिया गया। कांग्रेस का तेईसवां अधिवेशन 1908 में दोबारा मद्रास में आयोजित किया जाता है, जिसके अध्यक्ष भी रास बिहारी घोष बनते हैं। कांग्रेस का 1909 का अधिवेशन लाहौर में हुआ, जिसके अध्यक्ष मदन मोहन मालवीय थे। इस अधिवेशन को कांग्रेस का सिल्वर जुबली अधिवेशन भी कहा जाता है, क्योंकि 1909 में कांग्रेस की स्थापना का 25 वर्ष पूरा हो गया था। इसी अधिवेशन में मदन मोहन मालवीय ने पहली बार कांग्रेस के मंच से फ्री एजुकेशन की बात कही थी। कांग्रेस का 1910 का अधिवेशन इलाहाबाद में होता है, जिसके अध्यक्ष विलियम वेडरबर्न थे। इसके पहले ये अठारह सौ नवासी में भी कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन की अध्यक्षता कर चुके थे। इस प्रकार ये दो बार कांग्रेस के अध्यक्ष बनने वाले पहले अंग्रेज थे। कांग्रेस का 1911 का अधिवेशन कोलकाता में संपन्न हुआ, जिसके अध्यक्ष पंडित बिशन नारायण धर थे। इसमें पहली बार कांग्रेस के मंच से राष्ट्रगान जन गण मन गाया गया। कांग्रेस का 1912 का अधिवेशन पटना के बांकीपुर में संपन्न हुआ, जिसके अध्यक्ष मधोलकर थे। 1912 में ही जवाहरलाल नेहरू कांग्रेस में पहली बार शामिल होते हैं और इसी अधिवेशन में कांग्रेस ने ए ओ ह्यूम को अपना जनक या पिता माना। कांग्रेस का 1916 का अधिवेशन लखनऊ में हुआ, जिसके अध्यक्ष अंबिका चरण मजुमदार थे। इस अधिवेशन को लखनऊ समझौता के नाम से भी जानते हैं। 1907 के सूरत अधिवेशन में कांग्रेस में फूट पड़ जाती है और वे गरम दल और नरम दल में बट जाते हैं। इस अधिवेशन में एनी बेसेंट और तिलक के प्रयास से नरम दल और गरम दल एक हो जाते हैं। इसी अधिवेशन में तिलक और जिन्ना के सहयोग से कांग्रेस और मुस्लिम लीग के बीच एक समझौता होता है, जिसे लखनऊ समझौता के नाम से जानते हैं। इसी अधिवेशन में बाल गंगाधर तिलक ने स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है, इसे मैं लेकर रहूँगा कहा था। इसी अधिवेशन में कांग्रेस मुस्लिम लीग के पृथक निर्वाचन मंडल को स्वीकार कर लेता है।
कांग्रेस का 1917 का अधिवेशन कोलकाता में होता है, जिसके अध्यक्ष एनी बेसेंट थी, जो कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष और पहली विदेशी महिला अध्यक्ष बनी। कांग्रेस का 1918 का अधिवेशन दिल्ली में होता है, जिसके अध्यक्ष मदन मोहन मालवीय थे। इसके पहले 1909 में भी कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन के ये अध्यक्ष रह चुके थे। कांग्रेस के मंच से पहली बार फंडामेंटल राइट की मांग की गई। कांग्रेस का 1919 का अधिवेशन पंजाब के अमृतसर में हुआ, जिसके अध्यक्ष मोतीलाल नेहरू थे। इसी अधिवेशन में कांग्रेस के मंच से खिलाफत आंदोलन का समर्थन किया गया और 13 अप्रैल 1919 के जलियांवाला बाग कांड की आलोचना की गई। कांग्रेस का 1920 का अधिवेशन नागपुर में हुआ, जिसके अध्यक्ष वीर राघवाचारी जी थे। इस अधिवेशन में कांग्रेस के मंच से असहयोग आंदोलन के प्रस्ताव को पारित किया गया। इस प्रस्ताव को सी आर दास ने प्रस्तुत किया, जिसका समर्थन मोतीलाल नेहरू ने किया। इसी अधिवेशन में कांग्रेस ने रियासतों के प्रति अपनी नीति घोषित की। इसी में भाषा के आधार पर देश को प्रांतों में विभाजित किया गया और इसी में कांग्रेस के संविधान में संशोधन भी किया गया। 1920 में कांग्रेस के मंच से हिंदी को संपर्क भाषा के रूप में विकसित करने की बात कही गई। कांग्रेस का 1921 का अधिवेशन अहमदाबाद में हुआ, जिसके अध्यक्ष हकीम अजमल खां थे। इस अधिवेशन के लिए अध्यक्ष सी आर दास को चुना गया था, लेकिन जेल में होने के कारण हकीम अजमल खां अध्यक्ष बने और सी आर दास का भाषण सरोजनी नायडू ने पढ़ा था। कांग्रेस का 1922 का अधिवेशन गया में हुआ, जिसके अध्यक्ष सी आर दास थे। इसमें कांग्रेस में दो विचारधारा निकलकर आती है, एक परिवर्तनवादी और दूसरा अपरिवर्तनवादी। सी आर दास और नेहरू कांग्रेस से अलग होकर स्वराज पार्टी का गठन करते हैं। कांग्रेस का 1923 का अधिवेशन दिल्ली में हुआ, जिसके अध्यक्ष अबुल कलाम आज़ाद थे। ये कांग्रेस के सबसे कम उम्र के अध्यक्ष बनने वाले व्यक्ति थे। कांग्रेस का 1924 का अधिवेशन कर्नाटक के बेलग्राम में हुआ, जिसके अध्यक्ष महात्मा गांधी जी थे। कांग्रेस का 1925 में अधिवेशन कानपुर में हुआ, जिसके अध्यक्ष सरोजनी नायडू थीं। ये कांग्रेस की अध्यक्ष बनने वाली प्रथम भारतीय महिला थीं। कांग्रेस का 1926 में अधिवेशन गुवाहाटी में हुआ, जिसके अध्यक्ष श्रीनिवास अयंगर थे। इस अधिवेशन में कांग्रेस के सदस्यों को खादी का वस्त्र पहनना अनिवार्य कर दिया गया। कांग्रेस का 1927 का अधिवेशन मद्रास में हुआ, जिसके अध्यक्ष मुख्तार अहमद अंसारी थे। इस अधिवेशन में कांग्रेस के मंच से साइमन कमीशन के बहिष्कार के खिलाफ प्रस्ताव पारित किया गया। कांग्रेस का 1928 का अधिवेशन कलकत्ता में हुआ, जिसके अध्यक्ष मोतीलाल नेहरू थे। इस अधिवेशन में नेहरू रिपोर्ट को कांग्रेस के मंच पर स्वीकार कर लिया गया और इसी अधिवेशन में विदेशी विभाग की स्थापना की गई।
कांग्रेस का उन्नीस सौ उनतीस का अधिवेशन लाहौर में होता है, जिसके अध्यक्ष पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। अध्यक्ष पद के लिए महात्मा गांधी को चुना गया था, लेकिन महात्मा गांधी ने अपनी अध्यक्षता पंडित जवाहरलाल नेहरू को दे दिया। इस अधिवेशन में कांग्रेस के मंच से पूर्ण स्वराज का प्रस्ताव पारित किया गया। पूर्ण स्वतंत्रता के लिए सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू किया गया और 26 जनवरी को स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाए जाने की घोषणा की गई। 1930 में कांग्रेस का अधिवेशन नहीं होता है, क्योंकि इस समय कांग्रेस सविनय अवज्ञा आंदोलन में व्यस्त थी। कांग्रेस का 1931 का अधिवेशन कराची में हुआ, जिसके अध्यक्ष सरदार वल्लभ भाई पटेल थे। इस अधिवेशन में फंडामेंटल राइट को स्वीकार किया जाता है, जिसे जवाहरलाल नेहरू ने बनाया था। इसी अधिवेशन में लंदन में होने वाले दूसरे गोलमेज सम्मेलन में कांग्रेस का प्रतिनिधित्व करने के लिए महात्मा गांधी नामांकित हुए थे। कांग्रेस का 1933 में अधिवेशन कलकत्ता में हुआ, जिसके अध्यक्ष नलिनी सी गुप्ता थी, जो पहली अंग्रेज महिला अध्यक्ष बनी। कांग्रेस का 1936 में अधिवेशन लखनऊ में होता है, जिसके अध्यक्ष पंडित जवाहरलाल नेहरू थे। इस अधिवेशन में भाषण के दौरान जवाहरलाल नेहरू ने कहा, मैं समाजवादी हूँ और मेरा लक्ष्य समाजवाद की स्थापना करना है। इसी में प्रांतीय स्वशासन का प्रस्ताव कांग्रेस के मंच से पारित किया जाता है। कांग्रेस का उन्नीस सौ सैंतीस का अधिवेशन फैजपुर, महाराष्ट्र में हुआ, जिसके अध्यक्ष जवाहरलाल नेहरू थे। किसी गांव में होने वाला यह पहला अधिवेशन था। तेरह सूत्री कृषि कार्यक्रम इसी में पारित किया गया। कांग्रेस का 1938 का अधिवेशन हरिपुरा, गुजरात में हुआ, जिसके अध्यक्ष सुभाष चंद्र बोस थे। यह दूसरा अधिवेशन था जो गांव में हुआ। 1938 में ही जवाहरलाल नेहरू के नेतृत्व में राष्ट्रीय योजना समिति की स्थापना की गई और राजवाड़ों को भी स्वतंत्रता संघर्ष में शामिल किया गया। कांग्रेस का उन्नीस सौ उनचालीस का अधिवेशन त्रिपुरी, मध्य प्रदेश में हुआ, जिसके अध्यक्ष डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे। सुभाष चंद्र बोस अध्यक्ष पद के लिए चुने गए थे, लेकिन बाद में वे इस्तीफा दे देते हैं। तब उनकी जगह राजेंद्र प्रसाद को अध्यक्ष पद के लिए चुना जाता है। सुभाष चंद्र बोस इस्तीफा देने के बाद उन्नीस सौ उनचालीस में फॉरवर्ड ब्लॉक का गठन करते हैं। इस अधिवेशन को त्रिपुरी संकट के नाम से भी जानते हैं। कांग्रेस का 1940 में अधिवेशन झारखंड के रामगढ़ में होता है, जिसके अध्यक्ष अबुल कलाम आज़ाद थे। 1941 से 45 के बीच में विभिन्न घटनाओं जैसे सेकेंड वर्ल्ड वार, भारत छोड़ो आंदोलन के कारण कांग्रेस का कोई अधिवेशन नहीं हुआ। इस प्रकार मौलाना अबुल कलाम आज़ाद कांग्रेस के अध्यक्ष पद पर 1940 से 1946 तक बने रहे। मौलाना अबुल कलाम आज़ाद सबसे अधिक समय तक अध्यक्ष पद पर बने रहने वाले पहले व्यक्ति हैं।
1946 में कांग्रेस का अधिवेशन मेरठ में होता है, जिसके अध्यक्ष जे बी कृपलानी थे। अपने अध्यक्ष पद पर दिसंबर 1946 से नवंबर उन्नीस तक बने रहते हैं। जब हमारा देश आज़ाद हुआ तो कांग्रेस के अध्यक्ष जे बी कृपलानी थे। इस प्रकार हम लोगों ने आज के वीडियो में कांग्रेस के सभी अधिवेशन को देखा और समझने का प्रयास किया। इसी के साथ मेरा आज का वीडियो समाप्त होता है। मेरा आज का वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट करके बताएँ। यदि मेरा वीडियो आपको अच्छा लगे तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। हम लोग फिर मिलेंगे नए वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।